श्योपुर स्थित कूनो national पार्क से एक बार फिर से बुरी खबर आई है। यहाँ मादा चीता गामिनी के एक शावक की मौत हो गई है। रीढ़ की हड्डी में फ्रैक्चर होने की वजह से ये शावक गंभीर रूप से घायल हो गया था, जिसने उपचार के दौरान दम तोड़ दिया।
madhyapradesh के कूनो national पार्क से बुरी खबर आई है। दक्षिण अफ्रीका से लाई गई मादा चीता गामिनी के एक और शावक की मौत हो गई है। रीढ़ की हड्डी में फ्रैक्चर होने से घायल शावक ने सात दिन चले इलाज के बाद दम तोड़ दिया। कूनो के अधिकारियों ने जानकारी देते हुए बताया कि चीता गामिनी के शावकों में से एक शावक अपने शरीर के पिछले हिस्से को घसीट कर चल रहा था। उसे तत्काल रेस्क्यू कर चिकित्सालय लाया गया, जहां परीक्षण के बाद उसकी रीढ़ की हड्डी में फ्रैक्चर पाया गया। तब से शावक के फ्रैक्चर का इलाज चल रहा था। इलाज के दौरान शावक की हालत और ज्यादा खराब हो गई और उसने दम तोड़ दिया। बता दें कि 10 मार्च को मादा चीता गामिनी ने कूनो national पार्क में पांच शावकों को जन्म दिया था। शावकों के जन्म के बाद 4 जून को भीषण गर्मी की वजह से एक शावक की मौत हो गई थी। वहीं अब दूसरे शावक ने भी दम तोड़ दिया है। कूनो national पार्क में अभी तक कुल 12 चीतों की मौत हो चुकी है, जिसमें सात चीते और पांच शावक शामिल हैं। वहीं बचे हुए तेरह वयस्क और बारह शावक चीते स्वस्थ और सामान्य हैं, जिनकी नियमित निगरानी की जा रही है।